आप देख रहे हैं chauhan videos और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 अक्टूबर 2024 की पांच बड़ी नोटिफिकेशन के बारे में, जिसमें आपके लिए ASSIGNMENT के स्टेटस से रिलेटेड अपडेट है, साथ में प्रैक्टिकल से रिलेटेड अपडेट भी है। तो आप इस वीडियो को इसलिए पूरा ज़रूर देखें और अंत तक देखें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो अब सीधा वीडियो की शुरुआत करते हैं। जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने जून 2024 के लिए अपने असाइनमेंट्स को सबमिट किया था, उनके ASSIGNMENT का result आपका ग्रेड कार्ड में अपडेट किया जा रहा है। 8 अक्टूबर 2024 को आपके लिए ग्रेड कार्ड में नई अपडेट आई थी और आपके लिए ASSIGNMENT का स्टेटस कल 9 अक्टूबर को एक बार फिर से अपडेट किया जा चुका है। तो ऐसे जितने भी स्टूडेंट हैं जिनका कोई ASSIGNMENT है जिसका result आना रहता है, तो एक बार फिर से अपना ASSIGNMENT का स्टेटस चेक कर सकता है, क्योंकि ASSIGNMENT का स्टेटस आपके लिए फिर से अपडेट किया गया है। एक बार यहाँ पर ASSIGNMENT का स्टेटस जब अपडेट हो जाता है, उसके 15 से 20 दिन के अंदर जब ग्रेड कार्ड की अपडेट आती है तो उसमें आपको आपके ASSIGNMENT के मार्क्स भी नजर आते हैं। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और सिलीगुड़ी रीजनल सेंटर की तरफ से ये अपडेट जारी की गई है, जिसमें जानकारी दी गई है कि उनके यहाँ पर प्रैक्टिकल्स होने वाले हैं 14 से 20 अक्टूबर के बीच में। बीएससी जनरल के प्रैक्टिकल्स 21 से 27 अक्टूबर के बीच में। तो अलग-अलग प्रैक्टिकल शेड्यूल यहाँ पर दे रखे हैं और स्टूडेंट्स के भी नाम दिए गए हैं। तो जो जितने भी स्टूडेंट हैं जिनके यहाँ पर नाम दिए गए हैं वो इन प्रैक्टिकल्स को ज़रूर अटेंड करें, क्योंकि आप जानते हैं कि इग्नू के अंदर सबसे मुश्किल जो होता है किसी का अगर शेड्यूल आना तो वो प्रैक्टिकल्स का होता है और प्रैक्टिकल में जब भी आपका नाम आए आपको तुरंत उन प्रैक्टिकल्स को कंप्लीट कर लेना चाहिए। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और आपके लिए ग्वालियर रीजनल सेंटर की तरफ से भी यहाँ पर प्रैक्टिकल के जो शेड्यूल है बीएससी जनरल के वो जारी कर दिए गए हैं। ये जो पीडीएफ है ये आपको मेरे टेलीग्राम चैनल chauhan videos YT पर मिल जाएगी, वहाँ पर से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं कि प्रैक्टिकल के शेड्यूल यहाँ पर दिया गया है। 14 अक्टूबर से आपके जो प्रैक्टिकल्स हैं वो यहाँ पर शुरू किए जा रहे हैं। आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और उसके बाद देख सकते हैं और जो भी प्रैक्टिकल होता है उसको आप ज़रूर अटेंड करें। नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और कुछ स्टूडेंट्स की तरफ से यह क्वेरी पूछी गई थी कि इंडक्शन मीटिंग का जो उनको नोटिस आया है या मैसेज आया है, तो क्या इंडक्शन मीटिंग अटेंड करना कंपलसरी होता है या फिर नहीं। इंडक्शन मीटिंग अटेंड करना कंपलसरी नहीं होता, लेकिन अगर आप अटेंड करेंगे तो उसमें आपको काफ़ी सारी यूज़फुल जानकारी दी जाती है, लेकिन उसे अटेंड करना कंपलसरी नहीं होता। और आपका जो काउंसलिंग शेड्यूल होता है वो भी आपके लिए कंपलसरी नहीं होता कि आपको उसको अटेंड करना ही करना है, लेकिन अगर आप अटेंड करेंगे, अगर आप काउंसलिंग शेड्यूल में शामिल होंगे तो आपका जो कोर्स है वो कंप्लीट इग्नू की तरफ से करवा दिया जाएगा और आपको आगे एग्जाम और ASSIGNMENT में हेल्प हो जाती है।
नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात करते हैं और वाराणसी रीजनल सेंटर की तरफ से भी ऑनलाइन काउंसलिंग शेड्यूल जारी किया गया सीओएफ प्रोग्राम के लिए, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। गूगल मीट का लिंक भी अवेलेबल किया गया है। 14 अक्टूबर 2024 से 4 बजे से ये प्रैक्टिस आपका जो गूगल मीट का लिंक है वो आपके लिए ऑन हो जाएगा। आप इस काउंसलिंग सेशन को जरूर अटेंड करें अगर आप सीओएफ प्रोग्राम के स्टूडेंट हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिए।